हाय गाइस, आज के इस Video में आप सीखने वाले हैं MS Word MCQ। MS Office में आता है वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे Video चाहिए तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहां पे मिल जाएगी। इस Video में हम 120 प्लस क्वेश्चन कवर करने वाले हैं जो MS word से रिलेटेड रहेंगे। आप सभी ने रिक्वेस्ट की थी कि MS word पे Video बनाइए, तो इस Video में हम पूरा MS word complete करने वाले हैं। बस आप अगर लास्ट तक साथ देते हैं तो Video को कंप्लीट देखने के बाद एक छोटा सा क्विज देना है, जिससे आपको ये तो अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस को सही किए हैं, आपकी कितनी तैयारी हो चुकी है और आपको कितनी तैयारी करने की ज़रूरत है। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आपको इंटरव्यू कहीं देने जाना है, इस Video को कंप्लीट देख के ही जाइए। आप बिल्कुल भी नहीं फंसने वाले हैं, चाहे आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए। ये Video आपके लिए कितना यूज़फुल है आप देखने के बाद ही बता पाएंगे। तो चलिए बिना डिले किए आज का Video हम स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, what is MS Word. अगर आप MS word के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होना चाहिए कि MS word क्या होता है। करेक्ट आंसर होगा C number, a word processing software. ये एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when you create the first document file in Word, what will be the default file name. अगर आप MS word पे पहला डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं उसका बाय डिफ़ॉल्ट फाइल नेम क्या होता है अगर आप कुछ भी चेंजेस नहीं करते हैं तो? करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, डॉक्यूमेंट वन। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, सोचते हैं MS word का क्वेश्चन है तो सी या डी करेक्ट होगा। आपको ये गलती एग्जाम में करके नहीं आना है। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। Which shortcut key is used to switch from one Word document to another Word document? अगर आपने तीन चार वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन करके रखा है, एक से दूसरे में स्विच करने का शॉर्टकट की क्या होता है? इस काम को आप माउस से भी कर सकते हैं, लेकिन एग्ज़ाम हो या इंटरव्यू हो, आपसे शॉर्टकट की के बारे में ही पूछा जाएगा, तो आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर होगा C number, control plus shift plus F six. इसकी मदद से आप एक फाइल से दूसरे फाइल में आसानी से जा सकते हैं। आप इसका प्रैक्टिकल यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, ठीक है।
Which shortcut key is used to insert a bullet point quickly? अब अगर आप MS word पे काम कर रहे हैं, किसी भी टॉपिक पे नोट्स बना रहे हैं, आपको अचानक से ऐसा लगता है कि यहाँ पे बुलेट्स पॉइंट ऐड करने की ज़रूरत है, तो इसे आप आसानी से जल्दी से शॉर्टकट की की मदद से कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। राइट आंसर होगा B number, control plus shift plus L. कुछ स्टूडेंट को लगता है कि बुलेट है तो बी होगा और जल्दी से एग्जाम में गलती कर देते हैं, और आपको ये गलती नहीं करना है। Which of the following company developed MS Office 2000? इनमें से कौन सी कंपनी MS Office 2000 को डेवलप की थी? करेक्ट आंसर होगा C number, Microsoft. Which of the following is not a part of standard office suite? इनमें से कौन एक स्टैंडर्ड ऑफिस सूट का पार्ट नहीं है? राइट आंसर होगा D number, file manager. What we have to type in the run dialog box to open Microsoft Word? अगर आप microsoft word को ओपन करना चाहते हैं तो रन डायलॉग बॉक्स में आपको क्या टाइप करना होगा? राइट आंसर होगा डी नंबर, विन वर्ड। जैसे ही लिख के आप एंटर प्रेस करेंगे microsoft word ओपन हो जाएगा। What is the default file extension of MS Word 2003? MS Word 2003 का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता था? करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, डॉट डी ओ सी। अब आपको ये बताना है जो हम लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं 2007 से लेके अब तक का, उसका फाइल एक्सटेंशन क्या है, कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। What is the maximum percentage of zoom in Microsoft Word? Microsoft Word में जूम का मैक्सिमम परसेंटेज क्या होता है? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, 500%। अगर आपको चेक करना है कि आपके कंप्यूटर सिस्टम में कितना है, आप व्यू टैब में जाके जूम का परसेंटेज चेक कर सकते हैं। तो ये था मैक्सिमम। अगर एग्जाम में मैक्सिमम के जगह पे मिनिमम पूछता है तो वो कितना होता है? राइट आंसर होगा ए नंबर, 10%। तो मिनिमम 10, मैक्सिमम 500। When we open MS Word, what is the default font style? जब भी आप MS Word को ओपन करते हैं उसमें कुछ काम करने के लिए उसका बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट स्टाइल क्या होता है? राइट आंसर होगा बी नंबर, कैलिब्री। अब कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि क्या ये क्वेश्चन भी याद करने की ज़रूरत है? बिल्कुल है, एग्जाम में तो ये सब क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, इंटरव्यू में आपसे क्यों पूछा जाता है? वो लोग ये देखना चाहते हैं कि जब आप किसी भी चीज़ पे काम करते हैं तो चीज़ों को आप कितना ऑब्जर्व करते हैं। तो ये सब चेक करने के लिए आपसे वो लोग इस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, आप याद रखेंगे, हम ये उम्मीद करते हैं। What is the default font size of Word document? By default उसका फॉन्ट साइज कितना रहता है? राइट आंसर होगा B number 11। Control plus T is use to. MS Word में कंट्रोल प्लस टी का क्या यूज है? राइट आंसर होगा B number, hanging indent. In MS Word which shortcut key is use to change the text case? जो भी आप टेक्स्ट टाइप करते हैं उसके केस को चेंज करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की यूज़ किया जाता है? सपोज आपने सब स्मॉल में लिख दिया है, आप उसे कैपिटल करना चाहते हैं या फिर ईच वर्ड कैपिटल करना चाहते हैं, तो ये सब चीज़ों को आप शॉर्टकट की की मदद से भी कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट की होता है शिफ्ट प्लस एफ थ्री। ये भी बहुत यूजफुल है, करके ज़रूर देखिएगा। Control plus X can be use to. Control X किस लिए यूज किया जाता है? राइट आंसर पे सीधे ले चलते हैं, cut anything which is selected. आप किसी भी वर्ड, सेंटेंस, पैराग्राफ, फाइल हो या कोई इमेज हो, इन सभी चीज़ों को कट कर सकते हैं कंप्यूटर में, जो भी सिलेक्ट हो, कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करके। इसीलिए हमने लिखा है cut anything which is selected. ठीक है, control plus V can be use to. तो फिर कंट्रोल भी किस लिए यूज किया जाता है? सीधे करेक्ट आंसर पे ले चलते हैं, C number, both of the above. Paste anything which is cut. जो भी आपने कट किया है उसे आप पेस्ट कर सकते हैं। Paste anything which is copied, और आप उसे भी पेस्ट कर सकते हैं जिसे आपने कॉपी किया है। अब कोई भी डाउट नहीं होगा, ऐसा हमें उम्मीद है। अगर है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। Control plus S is use to. Control S का क्या यूज होता है MS word में? राइट आंसर होगा A number, save document with same name. जो भी नाम से आपने डॉक्यूमेंट को सेव करके रखा है उसे ओपन करते हैं, उसमें कुछ काम करते हैं, कुछ भी चेंजेस करते हैं, कंट्रोल एस प्रेस करते हैं, उसी फाइल में उसी नेम से वो चीज़ सेव हो जाता है।
Which option is used to move a paragraph from one place to another without removing it from the first place? इनमें से किस ऑप्शंस का आप यूज़ करेंगे किसी भी पैराग्राफ को एक प्लेस से दूसरे प्लेस में मूव करने के लिए, but without removing it from the first place, लेकिन बिना फर्स्ट प्लेस से रिमूव किए हुए। तो राइट आंसर होगा डी नंबर। आपको कॉपी पेस्ट कमांड यूज़ करना होगा। जब आप कॉपी पेस्ट करके किसी भी चीज़ को एक जगह से दूसरे जगह पे ले जाते हैं तो वो फर्स्ट प्लेस पे भी रहता है और आप उसे जहाँ पे पेस्ट करते हैं वो वहाँ पे भी चला जाता है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। इनमें से किस ऑप्शंस का आप यूज़ करेंगे किसी भी पैराग्राफ हो, फाइल फोल्डर हो, उसे एक जगह से दूसरी जगह पे कंप्लीटली ले जाना है फर्स्ट प्लेस से हटा के, तब फिर कौन सा ऑप्शन यूज होगा? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, कट पेस्ट। जब आप किसी भी चीज़ को कट करके दूसरी जगह पे पेस्ट करते हैं तो वो अपने फर्स्ट प्लेस को कंप्लीटली छोड़ देता है। ठीक है, क्लियर है? The contents of the clipboard remain the same until. Clipboard का कंटेंट रिमेन सेम रहता है जब तक कि आप, पहला ऑप्शन कहता है you cut other text, you copy other text, you shut down और रीस्टार्ट द कंप्यूटर, या फिर all of this. Right answer होगा D number, all of this. जो हमारा क्लिपबोर्ड होता है उसका कंटेंट रिमेन सेम रहेगा जब तक कि आप किसी अदर टेक्स्ट को कट ना कर दे, कॉपी ना कर दे, या फिर कंप्यूटर को शट डाउन या रीस्टार्ट ना कर दे। क्लिपबोर्ड क्या होता है, जब भी आप कंप्यूटर से किसी भी चीज़ को कट या कॉपी करते हैं तो वो सीधे जाके क्लिपबोर्ड में सेव हो जाता है और वो तब तक सेव रहता है जब तक कि आप किसी अदर चीज़ को कट कॉपी नहीं कर लेते हैं, और आप उसे पेस्ट करते रहेंगे तो वो आपके कंप्यूटर सिस्टम में पेस्ट होता रहेगा। क्लियर है? In how many documents you can work simultaneously in MS Word. MS Word के कितने डॉक्यूमेंट पे आप एक साथ काम कर सकते हैं? One, two, more than two, any number. Right answer होगा डी नंबर, एनी नंबर। आप अपने अकॉर्डिंग जितने चाहे उतने ओपन करके काम कर सकते हैं। The word count command display the number of words as well as the number of lines, characters, paragraphs या फिर ये सभी। राइट आंसर होगा डी नंबर। जो वर्ड काउंट कमांड होता है वो नंबर ऑफ वर्ड्स के साथ साथ number of lines, number of characters और नंबर ऑफ पैराग्राफ्स भी डिस्प्ले करता है।
What is the use of page down key? Computer में या फिर MS word में कह लीजिए, पेज डाउन की का क्या यूज होता है? राइट आंसर होगा moves the cursor one screen down. Page down क्या करता है? आपके कर्सर को एक स्क्रीन डाउन आपको ले जाता है। What is the use of control plus page up? Control plus page up का क्या काम होता है? करेक्ट आंसर होगा A number, moves the cursor one page up. अब अगर आप पेज नंबर टू पे हैं तो कंट्रोल प्लस पेज अप करेंगे तो वन पे पहुंच जाएंगे। पेज नंबर फाइव में हैं तो पेज नंबर फोर पे चले जाएंगे। तो इसके लिए हम कंट्रोल प्लस पेज अप का यूज़ करके आसानी से एक पेज अप ऊपर जा सकते हैं। Portrait and landscape are example of, ये दोनों इनमें से किसके एग्जाम्पल है? Page size, page layout, page orientation या फिर ये सभी। राइट आंसर होगा सी नंबर, पेज ओरिएंटेशन के पोर्ट्रेट और लैंडस्केप एग्जाम्पल होते हैं। Which of the following is true regarding page orientation of a document? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है पेज ओरिएंटेशन के बारे में? राइट आंसर पे सीधे ले चलते हैं A number, page orientation can be changed at any time. जो पेज का पेज ओरिएंटेशन होता है आप उसे किसी भी समय पे चेंज कर सकते हैं। पोर्ट्रेट है तो लैंडस्केप में, लैंडस्केप है तो पोर्ट्रेट में। क्लियर है? Switching between portrait and landscape modes includes, जब आप पोर्ट्रेट से लैंडस्केप या लैंडस्केप से पोर्ट्रेट के बीच में स्विच करना चाहते हैं तो इनमें से कौन सा मोड इंक्लूड रहता है? राइट आंसर होगा B number, page setup dialog box. From which view can you see how the text and graphics will appear on the printed page? इनमें से किस व्यू की मदद से आप ये देख सकते हैं कि आपका जो भी टेक्स्ट और ग्राफिक्स है वो प्रिंटेड पेज पे कैसे दिखेगा? राइट आंसर होगा B number, print layout view. Print layout view में आपका पेज जैसे दिखता है, प्रिंट होने के बाद वो एज इट इज वैसा ही दिखता है। Which feature helps you to insert clipboard content as text without any formatting?
इनमें से कौन सा फीचर आपकी मदद करता है क्लिपबोर्ड के कंटेंट को इंसर्ट करने के लिए बिना किसी फॉर्मेटिंग के? राइट आंसर होगा सी नंबर, पेस्ट स्पेशल। जब आप किसी भी चीज़ को इंसर्ट करना चाहते हैं बिना किसी फॉर्मेटिंग के तो पेस्ट स्पेशल का यूज़ कीजिए। आपका टेक्स्ट जैसे पहले रहता है, पेस्ट करने के बाद भी वो एज इट इज़ वैसा ही दिखेगा। क्लियर है? From where can you change the vertical alignment? आप वर्टिकल अलाइनमेंट को कहाँ से चेंज कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा C number, page setup dialog box. How can you break the current column? अगर आप करंट कॉलम को ब्रेक करना चाहते हैं तो शॉर्टकट की की मदद से कैसे करेंगे? करेक्ट आंसर होगा D number, control plus shift plus enter key आपको प्रेस करना होगा। ये क्वेश्चन इंटरव्यू में कई बार पूछा गया है। What is the minimum font size you can apply for a given character? जो भी आपने करेक्टर टाइप करके रखा है, टेक्स्ट टाइप करके रखा है, उसका आप मिनिमम फॉन्ट साइज कितना अप्लाई कर सकते हैं? राइट आंसर होगा C number 1, font size minimum 1 होता है, इससे कम आप नहीं कर सकते हैं। What is the maximum font size you can apply for a given character? तो फिर मैक्सिमम कितना कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा? राइट आंसर होगा सी नंबर 1638, 1638। ये मैक्सिमम फॉन्ट साइज है ms word का। Which of these toolbars allows changing fonts and their size? इनमें से कौन सा टूलबार आपको अलाउ करता है किसी भी फॉन्ट के साइज या फॉन्ट स्टाइल को चेंज करने के लिए? राइट आंसर होगा B number, formatting toolbar. Which option can be used to change page size and page margin in MS Word? अगर आप पेज साइज या पेज मार्जिन को चेंज करना चाहते हैं ms word में तो किस ऑप्शंस का यूज करेंगे? करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर, पेज सेटअप से जाके इन सभी चीज़ों को आप कर सकते हैं, जितना घटाना चाहते हैं, जितना बढ़ाना चाहते हैं अपने according. By using the find and replace feature in MS Word you can, आप ms word में फाइल और रिप्लेस फीचर को यूज़ करके इनमें से क्या कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा A number, replace text only. आप सिर्फ टेक्स्ट को रिप्लेस कर सकते हैं।
Which shortcut key is used to open the open dialog box in MS Word? अगर आप MS word में ओपन डायलॉग बॉक्स को ओपन करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की की मदद से आप कर सकते हैं? राइट आंसर होगा D number, control plus F twelve. Open dialog box open करने का एक और शॉर्टकट की होता है, वो क्या है आप कमेंट में लिख के ज़रूर बताएंगे। What is the name of the top bar of window on which the name of the window is written is known as? इनमें से कौन सा टॉप बार होता है विंडो का जहां पे विंडो का नेम लिखा होता है? राइट आंसर होगा ए नंबर, टाइटल बार उसे कहते हैं जो सबसे टॉप में होता है और उसी में विंडो का नाम लिखा होता है। Which bar is usually located below the title bar that provides categorized option? अब इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है कि सबसे टॉप में होता है टाइटल बार, टाइटल बार के जस्ट नीचे इनमें से कौन सा बार होता है जो हमें कैटेगराइज्ड ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं? राइट आंसर होगा B number, menu bar. Graphics is inserted in, graphics को आप इनमें से किस में इंसर्ट कर सकते हैं? बॉक्स, पेज, फ्रेम या फिर इन सभी? राइट आंसर होगा fourth number, all of these. इन सभी में आप ग्राफिक्स को आराम से इंसर्ट कर सकते हैं। What is the shortcut key to open the font dialog box? MS Word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है? करेक्ट आंसर होगा C number, both of the above. आप control D, control shift plus F दोनों की मदद से MS word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन कर सकते हैं। Which shortcut key is used to display the full page और प्रिंट प्रीव्यू? इनमें से किस शॉर्टकट की की मदद से आप फुल पेज या फिर प्रिंट प्रीव्यू को डिस्प्ले कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा D number, control plus F two. आपको जितने भी शॉर्टकट की के बारे में बता रहे हैं उनका प्रैक्टिकल करके ज़रूर देख लीजिएगा। कोई भी एग्ज़ाम हो या इंटरव्यू हो, शॉर्टकट की से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। A feature that automatically corrects common spelling errors is called. इनमें से कौन सा फीचर है जो कॉमन स्पेलिंग एरर्स को करेक्ट कर देता है? राइट आंसर होगा बी नंबर, ऑटो करेक्ट। अब एक एग्जाम्पल से समझिए। प्लेस का स्पेलिंग होता है पी एल ए सी ई।
अगर आप उसके जगह पे P A L C E लिख देते हैं तो कंप्यूटर समझ जाएगा कि आप प्लेस लिखना चाहते हैं, उसे ऑटो करेक्ट कर देगा। लेकिन अगर आप प्लेस की जगह पे प्लेट लिख देते हैं तो फिर उसे ऑटो करेक्ट नहीं कर पाएगा। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर है, इसे यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। What is the full form of R T F? R T F का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर होगा B number, rich text format. In the mail merge option user can, mail merge option से यूजर क्या कर सकता है? Can only create new data source, can only use an existing address list, can create new और use an existing address list, या फिर none of these. Right answer होगा C number, mail merge option से user new data source create कर सकता है और वो एग्जिस्टिंग एड्रेस लिस्ट को भी यूज कर सकता है। It is possible to dash the data source before merging. Right answer होगा D number, all of these. It is possible to create, modify, sort the data before merging. What is the use of control Q? MS Word में कंट्रोल क्यू का क्या यूज होता है? करेक्ट आंसर होगा B number, remove paragraph formatting. आपने जो भी पैराग्राफ फॉर्मेटिंग किया है अगर उसे रिमूव करना चाहते हैं तो सिलेक्ट करके कंट्रोल क्यू प्रेस करेंगे तो वो रिमूव हो जाएगा। From where can you access the save command? आप सेव कमांड को कहाँ से एक्सेस कर सकते हैं? होम टैब, इंसर्ट, रिव्यू या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा D number, none of these. Control M is use to, control M का क्या यूज होता है? राइट आंसर होगा A number, left indent. What is the shortcut key for manual line break? अगर आप मैनुअल लाइन ब्रेक करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की की मदद से करेंगे? राइट आंसर होगा C number, shift plus enter. In essential business letter elements are include. जब आप बिजनेस लेटर को लिखते हैं तो उसमें इनमें से कौन से एलिमेंट्स इंक्लूड होते हैं? Date line and inside address, message, signature block या फिर इनमें से सभी। राइट आंसर होगा D number, all of these. जब आप बिजनेस लेटर लिखते हैं तो ये सभी एलिमेंट्स इंक्लूड होते हैं। आप इसे याद रखिएगा, MS word का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अगर आप लेटर वगैरह टाइप करते हैं तो MS word का ही यूज़ करते हैं, इसीलिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है।
Which of the following do you use to change margins? अगर आप पेज के मार्जिन्स को चेंज करना चाहते हैं तो इनमें से किसका यूज़ करेंगे? राइट आंसर होगा B number, page setup dialog box. What was the default left and right margin in Word 2003 document? MS Word 2003 का जो डॉक्यूमेंट था उसका पेज मार्जिन लेफ्ट और राइट बाय डिफ़ॉल्ट कितना होता था? करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, 1.25 इंच। अगर आपसे इस क्वेश्चन के जगह पे टॉप और बॉटम के बारे में पूछा जाए तो फिर आप क्या आंसर देंगे? राइट आंसर होगा ए नंबर, 1 इंच। तो लेफ्ट और राइट 1.25 इंच, टॉप और बॉटम 1 इंच। क्लियर है? What is the use of control plus equal key? Control plus equal key का क्या यूज होता है? राइट आंसर होगा C number, subscript. How can you increase the font size of selected text? अगर आपने जो भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके रखा है उसके फॉन्ट साइज को इंक्रीज करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का यूज करेंगे? राइट आंसर होगा A number, by pressing control plus close square brackets. इस सिंबल को हम कहते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स। जब आप इसका यूज करते हैं तो इसे सिंगल कहा जाता है ओपन स्क्वायर ब्रैकेट्स, और इस सिंबल को जब हम यूज करते हैं तो कहते हैं क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट्स। तो अब आपको याद रहेगा कि अगर आप फॉन्ट साइज को बढ़ाना चाहते हैं तो सिलेक्ट करके control plus close square brackets को प्रेस करते हैं तो उसका साइज इंक्रीज होगा। अगर आप उसके साइज को डिक्रीज करना चाहते हैं तब उसके लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? राइट आंसर होगा B number, control plus open square brackets. From where can you replace the text? आप टेक्स्ट को कहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा D number, both B and C. आप कंट्रोल एच का यूज करके कर सकते हैं या फिर रिप्लेस फ्रॉम एडिट मेनू में जाके भी कर सकते हैं। प्रैक्टिकल यूज करके जरूर देखें। What is the use of word wrap feature? Word wrap feature का क्या यूज होता है? करेक्ट आंसर होगा A number, automatically moves text to the next line when necessary. What type of files can not be navigated using clip art browser? आप क्लिप आर्ट ब्राउजर का यूज करके किस टाइप के फाइल्स को नेविगेट नहीं कर सकते हैं? राइट आंसर होगा D number, M P three.
When you want to view different parts of a document without moving the insertion point. जब आप किसी भी डॉक्यूमेंट्स के डिफरेंट पार्ट्स को व्यू करना चाहते हैं लेकिन इंसर्शन पॉइंट में मूव किए बिना, तो फिर आप कैसे करेंगे? राइट आंसर होगा सी नंबर, आपको यूज करना होगा vertical and horizontal scroll bars. To go to the symbols dialog box click. आप सिंबल्स डायलॉग बॉक्स को कहाँ से ला सकते हैं? राइट आंसर होगा सी नंबर, इंसर्ट में जाएंगे तो आपको सिंबल्स डायलॉग बॉक्स दिखेगा। Which of the following option is not available in insert then picture? इनमें से कौन सा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं मिलेगा आपको जब आप इंसर्ट में जाके पिक्चर में जाते हैं? राइट आंसर होगा B number, graph. What is the use of shift plus delete? Computer में या ms word में शिफ्ट प्लस डिलीट का क्या यूज होता है? करेक्ट आंसर होगा D number, delete the selected item permanently without placing in recycle bin. जब आप किसी भी चीज़ को डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में जाके सेव हो जाता है, लेकिन अगर आप शिफ्ट प्लस डिलीट को यूज़ करते हैं तो वो आपके कंप्यूटर सिस्टम से परमानेंटली डिलीट हो जाएगा, रिसाइकल बिन में जाके सेव नहीं होता है। तो यही डिलीट और शिफ्ट डिलीट का डिफरेंस होता है, कभी-कभी एग्जाम में पूछता है। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि आप बता पाएंगे। क्लियर है? What is the smallest width of a column? किसी भी कॉलम का स्मॉलेस्ट विड्थ कितना होता है? राइट आंसर होगा B number, 0.5। How much space in minimum must be provided between columns? Minimum किसी भी कॉलम्स के बीच में कितना स्पेस होना चाहिए? राइट आंसर होगा ए नंबर, 0। मिनिमम आप 0 रख सकते हैं। In MS Word by default paragraphs alignment is. जब आप ms word पे कुछ भी टाइप करते हैं, कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं, तो उस पैराग्राफ का बाय डिफ़ॉल्ट अलाइनमेंट क्या होता है? लेफ्ट, राइट, सेंटर या जस्टिफाई? करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, लेफ्ट होता है। तो ये थे ms word से रिलेटेड MCQ क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो Please Like कर दीजिए। अब आपका टेस्ट स्टार्ट होता है। टोटल 50 क्वेश्चंस रहेंगे। आपको ये देखना है कि आप 50 में कितने क्वेश्चंस को सही कर पा रहे हैं और कितने क्वेश्चन आपसे गलत हो जा रहे हैं। इससे आपको एक ओवरऑल आइडिया हो जाएगा कि अभी आपको कितना चीज़ें रिवीजन करने की ज़रूरत है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, MS Word is a software of. MS Word इनमें से किसका सॉफ्टवेयर है? राइट आंसर होगा D number, Microsoft. MS Word is a, MS Word क्या है? आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, दो से तीन सेकेंड, हार्डली चार। करेक्ट आंसर होगा A number, MS Word is a Windows based word processor package. What is the default file extension of Word document 2007 और अबव? करेक्ट आंसर होगा D number, dot D O C X. A dash is a collection of predefined design elements and color scheme. Correct answer होगा theme. Theme is a collection of predefined designed elements and color. Autocorrect was originally designed to replace dash words as you type. Correct answer होगा A number, misspelled. By default on which page the header or the footer is printed? Correct answer होगा C number, on every page. अगर आप हेडर और फुटर अप्लाई कर देते हैं फिर पेज को प्रिंट करेंगे तो ये कॉमन सी बात है कि वो हर पेज पे ही प्रिंट होगा क्योंकि हर पेज पे है। Shortcut key control plus P is use to. Correct answer होगा D number, open print dialog box. MS Word stands for. Right answer होगा C number, Microsoft Word. Which of the following is not a special program in MS Office? Correct answer होगा डी नंबर, पेंट आर्ट। ऐसा कुछ प्रोग्राम नहीं है MS ऑफिस में। Which input device can not be used to work in MS Office? MS Office में काम करने के लिए इनमें से किस इनपुट डिवाइस का आप यूज नहीं कर सकते हैं?
Right answer होगा D number joystick. Is MS Word allowed to create PDF of a document? Yes, no, maybe, can't say. Right answer होगा ए नंबर यस, अलाउ करता है, आप क्रिएट कर सकते हैं। In MS Word frame can include, frame आप किस में इंक्लूड कर सकते हैं? टेक्स्ट, टेबल, ग्राफिक्स या फिर सभी में? राइट आंसर होगा fourth number all of these. Question number 13 है, what is the shortcut key to create a copyright symbol in MS Word? MS Word में अगर आप कॉपीराइट सिंबल को क्रिएट करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की की मदद से कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा alt plus control plus C. Which key is used to select all the text in the document? Right answer होगा B number, control plus A is used to select all. Control plus C can be used to, control C का किस लिए यूज कर सकते हैं हम? राइट आंसर होगा B number, copy anything which is selected, like कोई भी text, paragraph, word, character, file, folder, जो भी। Which shortcut key is used to for paste? Paste का शॉर्टकट की क्या होता है? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, कंट्रोल भी। गलती नहीं करना है कि पेस्ट पी से स्टार्ट होता है इसीलिए पी होगा। पी होता है प्रिंट के लिए, पेस्ट के लिए होता है control V. Which shortcut key is used to open go to window? Go to window open करने का शॉर्टकट की क्या है? राइट आंसर होगा control plus G. Control J is used for, control J का यूज किस लिए किया जाता है MS word में? प्रिंट, सर्च, जस्टिफाई या हाइपरलिंक? करेक्ट आंसर होगा C number, align justify. Control N is used for, control N का यूज किस लिए किया जाता है? राइट आंसर होगा B number, new document. Control R is used for, control R का किस लिए यूज होता है? करेक्ट आंसर होगा B number, right align the selected text. What is the shortcut key for find? Find के लिए शॉर्टकट की क्या होता है? करेक्ट आंसर होगा B number, control F. Home key is used for, ए, बी, सी और डी। राइट आंसर होगा A number, moves the cursor beginning of the line. Control I is use to italic, left indent, save document, close document. Correct answer क्या होगा? A number, control I use होता है इटैलिक के लिए। Which of the following are valid minimum and maximum zoom sizes in MS Word? Separate question हमने आपको बता दिया है कैसे पूछा जाता है। यहाँ पे कंबाइंड पूछा जा रहा है कि MS word में मिनिमम और मैक्सिमम जूम का परसेंटेज या साइज कह लीजिए कितना होता है। फटाफट बताइए। C number, minimum 10, maximum 500। What is the shortcut key to open the open dialog box? Correct answer होगा B number, control plus O. What is the shortcut key for help? Right answer होगा A number, F1। New selected font is applied to. आपने जो न्यू सिलेक्टेड फॉन्ट या जो फॉन्ट सिलेक्ट कर लिया है उसे आप किस पे अप्लाई कर सकते हैं? सभी टेक्स्ट पे, फुल डॉक्यूमेंट पे, सिलेक्टेड टेक्स्ट ओनली या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा C number, selected text only, क्योंकि अगर आप कोई भी इफेक्ट अप्लाई करते हैं सबसे पहले जिसमें करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करना पड़ता है। ये आपको याद रखना है, नहीं तो गलती हो जाएगा एग्जाम में। Question number 28, which operation you will perform if you need to move the text? Text को अगर आप मूव करना चाहते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे, तो फिर आप किस ऑपरेशंस का यूज़ करेंगे? यहाँ पे एक जगह से दूसरे जगह पे क्वेश्चन में नहीं बोला है, लेकिन मूव करने का बात कह रहा है, इसीलिए आपको समझ जाना है कि एक जगह से हटा के दूसरे जगह पे ले जाना है। तो उसके लिए आपको कमांड यूज करना होगा कट एंड पेस्ट। ठीक है, क्लियर है? Question number 29, columns dialog box can be opened from. Columns dialog box को आप कहाँ से ला सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा डी नंबर, इन सभी जगह पे। पहला आप फॉर्मेट मेनू में जाके कॉलम सब मेनू ले सकते हैं, double click on the column space in rural, या फिर शॉर्टकट की भी होता है simply alt plus O plus C press करके जल्दी से ला सकते हैं।
To see headers and footers you have to switch. अगर आप हेडर्स और फुटर्स को देखना चाहते हैं, व्यू करना चाहते हैं, तो आपको कहाँ स्विच करना होगा? करेक्ट आंसर होगा C number, both A and B, print layout view और प्रिंट प्रीव्यू मोड, दोनों में जाके व्यू कर सकते हैं। Question number 31, background colour और effects applied on a document is not visible in. आपने जो भी बैकग्राउंड कलर या कोई भी इफेक्ट्स अप्लाई किया है डॉक्यूमेंट में, वो आपको कब दिखाई नहीं देता है, विजिबल नहीं रहता है। राइट आंसर होगा D number, print preview. Which shortcut key is used to increase left indent? Left indent को बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे? हमने आपको बताया है कंट्रोल प्लस एम का यूज़ होता है लेफ्ट इंडेंट के लिए। तो जाहिर सी बात है अगर आप उसे बढ़ाना चाहते हैं तो कंट्रोल एम का यूज़ करते रहेंगे। To redo the last work press, correct answer होगा control plus Y. To undo the last work press, correct answer होगा control plus Z. Which of the following is not a font style? Font style कौन सा नहीं है? राइट आंसर होगा D number, superscript. Which of the following commands should you always use before submitting a document to others? अगर आप कहीं पे काम कर रहे हैं तो इनमें से किस कमांड का आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए जब आप किसी को डॉक्यूमेंट सबमिट करने जाते हैं या करते हैं उससे पहले? Find, replace, spelling and grammars या थिसेरस। राइट आंसर होगा C number, spelling and grammars का आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। इससे आपको ये पता चलेगा कि आपने कहीं कुछ गलत तो नहीं टाइप कर दिया है। अगर करेंगे तो आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर्स में दिखेगा। Which enables us to send the same letter to different person? Micro, template, mail merge, none of these. Right answer होगा C number, mail merge. Question number 38, changing the appearance of a document is called editing, proofing, formatting, all of the above. Right answer होगा C number, formatting.
What was the default font style used in MS Word 2003 document? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो MS Word 2003 था उसमें बाय डिफॉल्ट फॉन्ट स्टाइल कौन सा यूज किया जाता था। राइट आंसर होगा C number, Times New Roman. What was the default font size? अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितना यूज किया जाता था वर्ड 2003 में, 9, 10, 11 या 12। राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर 12। तो आप ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 41, how can you make the selected character superscript? जो भी कैरेक्टर आपने सिलेक्ट करके रखा है, अगर सुपर स्क्रिप्ट में चेंज करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, तो फिर इनमें से किस ऑप्शंस का यूज करेंगे? राइट आंसर होगा control plus shift plus plus, यानी कि कंट्रोल शिफ्ट के साथ में आपको प्लस की प्रेस करना होगा। Question number 42, to move the cursor page to page of a document. Cursor को पेज टू पेज मूव करने का शॉर्टकट की क्या होता है? Control plus page up, control plus page down, दोनों इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा C number, both of these. Which of the following is not a part of the mail merge process? Mail merge process का इनमें से कौन एक पार्ट नहीं है? ए, बी, सी और डी। राइट आंसर होगा D number, format a main document. To see small text on the screen you can do. अगर आप स्मॉल टेक्स्ट को देखना चाहते हैं स्क्रीन पे तो आपको क्या करना होगा? राइट आंसर होगा B number, decrease the view percentage. आपको व्यू करने का परसेंटेज को डिक्रीज करना होगा। Question number 49 five, in MS Word thesaurus tool used for. MS Word में हम थिसेरस टूल्स को क्यों यूज करते हैं और अगर आपसे पूछा जाए कि यूज करने के क्या बेनिफिट्स होते हैं तो क्या बताएंगे? A, B, C, D. Right answer होगा C number, synonymous and antonymous words को बढ़ाने के लिए अगर आपने कुछ भी टाइप किया है, अपने वोकैब को और भी बढ़ाना चाहते हैं तो MS word में थिसेरस टूल का यूज़ करके अच्छे अच्छे वर्ड को रिप्लेस करके ऐड कर सकते हैं। ठीक है, Question number 46, in MS Word 2007 the zoom is placed on. जो वर्ड 2007 हम यूज़ करते थे तो जूम कहाँ पे रहता था, किस टैब में होता था? View, status, both, home. Right answer होगा C number, both A and B. Question number 47, how can you insert a sound file into your Word document? Sound file को कैसे आप इंसर्ट करेंगे वर्ड में? करेक्ट आंसर होगा from insert then object menu options में जाके आप कर सकते हैं। Question number 48, the following tool bar are displayed in the Word application window by default. इनमें से कौन सा टूल बार आपको वर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट में बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले करता है? करेक्ट आंसर होगा C number, formatting tool bar. Question number 49, which of the following is not a type of page margin? Page margin का टाइप कौन सा नहीं है? Top, left, right, centre. Correct answer होगा डी नंबर, सेंटर को हम पेज मार्जिन में काउंट नहीं करते हैं। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। इस क्वेश्चन के बाद आपको ये बताना है कि आपने कितने क्वेश्चंस को सही किया है। ऑनेस्टली बताना है क्योंकि आप अपने आप को खुद जज कर रहे हैं, कोई आपको जज नहीं कर रहा है। What is the default left margin in Word 2003 document? Word 2003 का लेफ्ट मार्जिन डिफॉल्ट कितना होता था? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर 1.25। तो फटाफट अपने नंबर को कमेंट में लिख के बताइए कितने आपने सही किए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको टॉपिक वाइज वीडियो मिलेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले।